बिहार के शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने भी दिल्ली के घटना से सबक लेते हुए बिहार के सभी कोचिंग संस्थानों के जाँच करने का आदिश दिया है। सदर SDM ने मंगलवार को निरिक्षन किया था जिसकी जाँच रिपोर्ट में कई खामया मिली। इसके बाद कोचिंग के बाहर बुद्वार को नोटिस लगा कर इसे बन कर दिया गया। राजणी पटना के बोरिंग रोड केंपस में ताला लगा है। पटना में कोचिंग संस्थानों के जाँच मंगलवार से ही की जा रही है। जाँच के करम में खांसर की कोचिंग में भी खामी पाई गई। पटना के SDM श्रीकान कुंगलिक खांडेकर ने टीम के साथ कई कोचिंग संस्थानों का जायजा लिया विखांसर के GS Research Center पहुँचे थे मिली जानकारी के नुसार पहले तो खांसर के करमशारियों ने उन्हें टालने की कोचिश 197 की लेकिन बाद में पूरे कोचिंग संटर की जाँच की गई अब तक लगबग 30 कोचिंग संटर की जाँच की गई है जिनने कई कोचिंग संटर तो ऐसे हैं जिनका रजिस्ट्रेशन भी नहीं हुआ है प्रशासन की तरफ से कोचिंग सेंटर में फायर सिस्टम का होना अनिबारे बताया गया है जो ज्यादतर संस्थाओं के पास नहीं मिला वहीं देखने में आया कि जैसे ही खांसर की कोचिंग पर टीम पहुँची और जार शुरू की तो खांसर और अधिकारियों के बीच पहस बाजी भी हो गई SDM स्रीकांट ने बताया कि आज अमने पटना के नया टूला से ही कर भिखना पहाडी तक तक तकरीबन 25 से 30 कोचिंग संस्थानों की जांच की है खां की GS Classes और ग्यांविंदू कोचिंग सेंटर ने अलग-अलग मापदंडों की सर्टिफिकेट उपलब्ध कराने के लिए समय मांगा है इन्हें कलतक इसे जमा कराने के लिए कहा गया है उन्होंने कहा कि जांच के दोरान ये पाया गया है कि भीडबार वाले राके में कोचिंग संस्थानों का संचालन हो रहा है कुछ जगहों पर रेजिस्ट्रेशन नहीं है जिस पर संख्यान लिया जा रहा है कोचिंग में फायर उपकरल तो हैं लेकिन फायर आइनोसी नहीं है जिएक क्लासेश का भी इरिक्षन किये हैं तो दोनों को हम लोगों ने ज्ञान बिंदू और जो खान जी-स ऐस है उनके दौरा हम लोगों से समय मागी है कि अलग-Alग जो बार उस्टिफिकेट रहते हैं तो वह फिलाल अभी है उनके पास लेकिन उनक्रोड समय मांगा है कल हम सब्सक्राइब कम जगह पर ज्यादा स्टुडेंट पड़ रहा है तो इसमें कुछ-कुछ जगह पर रजिस्टेशन का भी उनके हाथ में अभी नहीं है तो इन सभी को हम लोग नोटिस करके रजिस्टेशन इंट्री एक्जिट फायर सेप्टी का भी फायर सेप्टी का भी फायर एक्स्टिंग्विशर लगाया है पूर्टेबल लेकिन बिल्डिंग में जो होना चाहिए जो प्रपर फायर सिस्टम होना चाहिए और फायर एनोसी होना चाहिए वो कई संस्थानों में नहीं है भी बतादे की राज़ानी पटना में SDO की टीम अंगलवार को मच्वा टोली खंजाची रोड स्थेट के कोचिंग संस्थानों पर छापे मारी के लिए पहुँची थी ये लाका कोचिंग का हब माना जाता है बताया जा रहा है कि SDO की टीम दिल्ली की तर्ज पर कोचिंग संस्थानों की व्यवस्था की जाच के लिए पहुची थी इस चापे मारी की कारवाई में SDO की टीम को क्या हाथ लगा है इसका खुलासा नहीं हुआ दिल्ली में कोचिंग छात्रों की मौत के बाद पटना जिला प्रसासन भी पूरी तरह से हरकत में आ गया है और जिला प्रसासन ने जो जाच कमीटी अगठन किया था जाच कमीटी अब जाच में जुट गई है इस वक्त हम राजधानी पटना के गोपाल मार्केट में हैं और इसके आसपास में भिकना पहाडी एडिया, मुसल्लफ पूर एडिया तमाम जगों पर लगाता जो जाच कमीटी है उसकी दविश्ट देखने को मिल लही है और SDM सदर खुद देख सकते हैं स्रिकांत कुंडलिक खांडेकर जो है उनके नित्वित्व में जाच चल रही है और सदर DSP भी है साथ में इसके साथ साथ प्रकंट सिक्षा पदाधिकारी अगनी श्रवन पदाधिकारी तमाम जो जाच कमीटी के सदस्त हैं जाच कमीटी अगठन किया गया था जिलाप्रसासन के दौरा यानि डियम चंसिकर सिंग ने कल ही जाच कमीटी बनाई थी जिसके बाद देख सकते हैं कि असर सुरू हो गया है और राजधानी पटना में जिस प्रकार से कोचिंग संचालन किये जा रहे है अब पूरी चीजो रहे हैं कि तमाम जो अधिकारी हैं खुद बारी की से चीजों को देख रहे हैं सदर एश्डियम जो है सभी कोचिंग में प्रवेश करके क्लासरूम से लेकर लाइब्रेडी और जो संचालक का चेंबर है वहां तक प्रवेश कर रहे हैं देख रहे हैं कि आखिर जो विधी दिनों का समय दिया गया है कि जांच कमीटी 14 दिनों में जो है डियम को रिपोर्ट करेगी और इस वक्त हम सीधी तस्वीर आपको दिखा दें और एश्डियम से बाचीत भी करेंगे सदर एश्डियम है क्या लग रहा है आप लोगों ने एक्शन शुरू कर दिया है किस प् स्टूडेंट की सेप्टी को हम लोग धान रखते हुए जो भी यहां फैसिलिटीज दी जा रही है लाइट की वेवस्ता इंट्री एक्जिट की वेवस्ता और फायर बिल्डिंग बाइलाज का पालन किया है कि नहीं किया है परियापत मातरा में सवचाले की वेवस्ता पान में कुछ óbjects अबजेक्शन होगा इसमें तो जो जो हम लोगों को अभी निरिक्षन के क्रम में objection मिलते है या कमिया मिल रही है हम लोग उसको वीट प्रपत्र में डीएम सर को वो उसमें आज रिपॉर्ट करेंगे हम लोग बिल्कुल यह चैले निस है अपने हमं और हम लो विवस्था, हेंटिलेशन, इतादी का विवस्था इसमें किया गया है कि नहीं, इस सारे विंदो पर हम लोग जांच कर रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं। भी कमिया पाई जाएगी, ये सीधे रिपोर्ट तयार किये जाएगी और रिपोर्ट जिलादिकारी को सौपी जाएगी, जिसके बाद एक्शन की भी तयारी होगी, यानि ये देख सकते हैं कि जो गैलरी है, इसमें कई कोचिंग संचालित किये जा रहे हैं, इसमें क्या कमी है और मानक को कितने कोचिंग पुड़ा कर रहा है ये तमाम चीजों को भी फिलहाल देखा जा रहा है क्लासरूम से लेकर जो बालकनी है निकासी है तमाम चीजों को देखा जा रहा है जाहिर है जिस प्रकार से दिल्ली में बेस्मेंट में कोचिंग छात्रों की मौत हुई है दर्दनाक हादसे के बाद हिर्दय विजारक घटना के बाद पटना में भी पूरी तरह से एक्षन शुरू हो गया हाला कि जांच रिपोर्ट क्या कहती है और जांच रिपोर्ट के बाद क्या एक्षन लिया जाता है ये आन वाला वक्त बताएगा कैमरा में दीपक के साथ रजनीश कुमार निउज एटीन पतना